स्किल इन टीचिंग एग्ज़ाम में अगर कोई बच्चा indiscipline क्रिएट करता है तो आप पॉजिटिव रहेंगे, सबसे पहले खुद इमोशनली डिस्टर्ब नहीं होंगे। अगर आप अग्रेशन में, गुस्से में आएँगे, इरिटेट होंगे तो it means बच्चे को सक्सेस मिल गई है, वो वैसा ज़्यादा करेंगे। आप क्या कर सकते हैं, आपने पॉजिटिव रह के बच्चे को इशारे से मना करना है, किसी शरारत से करते हो, अगर थोड़ी ज़्यादा लगती है तो नज़दीक जाके उसके पॉजिटिव बिहेवियर को कह के और अपनी पॉजिटिव एक्सपेक्टेशन को बताना है कि मैं आपसे ये उम्मीद करती हूँ और आप ये अच्छा कर सकते हो। उसके नेगेटिव पर फोकस नहीं करना। आ, अगली बात कि अगर आपका टॉपिक या वे ऑफ टीचिंग या कंटेंट जो टीच कर रहे हो वो इंटरेस्टिंग बना लेते हो, आप क्वेश्चन चैलेंजिंग पूछते हो, आप नया कंटेंट, नई एग्जाम्पल है ना लेके जाते हो, तो indiscipline क्रिएट हो ही नहीं सकता। आ, अगली बात के हर हालत में पनिशमेंट को यूज़ नहीं करना, क्योंकि ये एग्ज़ाम है, आपने रिवार्ड को, रीइंफोर्समेंट को, शाबाश को सिर पे हाथ रख के स्माइल दे के पॉजिटिव बिहेवियर से ही डिसिप्लिन क्रिएट करना है। Thank you.